हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से अपने चैनल the target law में। और देखो 2023 आपका जाने वाला है, दिसंबर आपका आ गया है, खत्म होने वाला है। आज ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ दिसंबर आपका हो गया है, बट नया क्या है, 24 भी आ जाएगा, बट इसमें नया क्या है, आता है कोई साल चला जाता है। आप तैयारी कर रहे हैं, कुछ लोगों के लिए बहुत अच्छा रहा है जिनका सिलेक्शन हो गया है, लेकिन जिनका नहीं हुआ बाई चांस किसी भी वजह से रुक गया, नहीं हो पाया, तो अपसेट होने की कौन सी बात है। उसी के बारे में जो आपका मूड इतना अपसेट है कि हाँ भाई पूरा साल चला गया, आप पता नहीं क्या होगा, एक आप रिजोल्यूशन ले रहे हैं कि नहीं 2024 में हमें अब सिलेक्शन लेना ही लेना है, तो उसी के बारे में मैं आपसे आज के इस वाले वीडियो में थोड़ा सा डिस्कशन करने वाली हूँ कि आपकी लेटेस्ट वैकेंसी 2024 में कौन-कौन सी आने वाली है, वो भी बहुत अच्छे लेवल वाली। तो अभी तक भी अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी प्रेस करिए और वीडियो को स्किप नहीं करना है क्योंकि ज़्यादा लंबा वीडियो है नहीं और सारी की सारी बात आपके बहुत ही ज़्यादा काम की होने वाली है। देखो, सबसे पहली बात तो कि अभी आपकी लेटेस्ट वैकेंसी आ गई है यूपी पुलिस की कांस्टेबल की, जो आप इतने लंबे टाइम से इंतजार कर रहे थे, तो उसकी तैयारी में एकदम से लग जाना है। और यहाँ पर सबसे पहले एक बात अभी बताऊं आपको, बताने क्या पूछनी है आप लोगों से कि अगर आप सब लोग एग्री हैं तो जैसे आपका यूपी पुलिस का भी एग्जाम है, आपका फरवरी में है, ज़्यादा टाइम नहीं है आपके पास में, तो मेरा ऐसा एक विचार है आप लोगों के लिए कि क्यों ना हम एक लाइव टेस्ट सीरीज आपकी करें यूट्यूब पर, आपके इसी वाले प्लेटफॉर्म पर, जो आपके पीवाईक्यूज हैं या जो एमसीक्यूज हैं उससे रिलेटेड हम इस पर लाइव आपकी क्लास मैं लूं। अगर आप सभी लोग इस बात से एग्री हैं, जो भी एग्री है तो कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके जरूर बताइए, क्योंकि अगर आप चाहेंगे तभी होगा, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं कि आज की इस वीडियो में मैं बताने क्या वाली हूँ आपकी, क्योंकि इतने दिन के बाद में कोई वीडियो नहीं और फिर आज अचानक से मुझे ऐसा क्या याद आ गया कि मैं आपके सामने आ गई। तो देखो, 2024 का UPSC calendar आपका इशू हो गया है। जो लोग टेलीग्राम से जुड़े हुए हैं उन लोग को सबको इन्फॉर्मेशन मिल गई है कि क्या-क्या आपकी लेटेस्ट वैकेंसी आने वाली है। टोटल 17 वैकेंसी हैं और बहुत ही अच्छे लेवल की हैं। फरवरी से लेकर आपका दिसंबर तक का कैलेंडर इशू हुआ है। तो अभी तक अगर आपको पता नहीं है कहाँ से वैकेंसी है, कौन सी है, कैसे कैसे है, सिलेबस क्या है, कुछ भी नहीं करना आपको, बस टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना है, ठीक है। और वहां आपको टोटल की टोटल वैकेंसी जो भी आने वाली है, खुश इसलिए हो रही हूँ क्योंकि आपको एक अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलने वाली है जो कि आपको जाने नहीं देनी है। आपको मेहनत करनी है, इतना मतलब एक ये रिजोल्यूशन ले लेना है आपको कि 23 में कोई भी एग्जाम था आपका 100% रहा, बट लकली वो सिलेक्शन आपका नहीं हो पाया, फाइनल सिलेक्शन, तो अपसेट होने की कोई बात नहीं है, ठीक है। अब दोबारा से आप तैयारी में लग जाओ, ठीक है। और ये नहीं कि हाँ जब एग्जाम आएगा हम तभी तैयारी शुरू करेंगे, ठीक है, ऐसा कुछ भी नहीं है आपको सोचना है, केवल और केवल क्योंकि देखो सभी मैं समझती हूँ कि जितने भी आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम हैं सिमिलर सिमिलर ही सबका सिलेबस होता है, थोड़ा बहुत ही डिफरेंस होता है। तो ऐस-, ऐसा इसलिए बिल्कुल नहीं सोचना है कि अरे ये तो हमारे सिलेबस में ही नहीं है, हमने पढ़ाई नहीं है, बिल्कुल अलग ही है, हम इसको कैसे करेंगे, तो ऐसा नहीं सोचना है। जो भी वैकेंसी आती है, जो भी फॉर्म आउट होता है कहीं, पहली बात तो पता कैसे चलेगा, तो टेलीग्राम ज्वाइन करना है, सिंपल सी बात है, ठीक है। तो जो भी वैकेंसी आपकी आती है, जो भी फॉर्म आपका आता है, उसको आपको फिल करना है और एग्जाम भी आपको देना है, ठीक है। और जो ये आपकी एक गंभीर समस्या रहती है कि हम पढ़ते तो बहुत हैं, याद नहीं रह पाता है, या टाइम टेबल अपना कैसे सेट करें, कैसे अपना जो ये माइंड है जो इधर उधर भागता है इसको कैसे एक जगह हम आ, इस स्टेट करें कि भाई हाँ हम कुछ भूले ना, जो पढ़ें वो याद रह जाए, पढ़ने में मन लगे हमारा, ठीक है। उसके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो अभी के लिए बस आज के इस सेशन में बस इतना सा ही। ध्यान रखिए अपना, खुश रहिए, पढ़ते रहिए। Bye bye.